हाई ये वीडियो में आज हम बात करेंगे दो लोगों के लिए आठ टीम और साथ रातों के लिए स्विजलन्ड ट्रिप के लिए कितना खर्चा आता है तो सबसे पहले बात करते हैं फ्लाइट्स के बारे में अगर हम लोग किसी भी फ्लाइट कंपेरिंग साइट पे देखेंगे या फिर गूगल पे भी सर्च करेंगे तब हम लोग को स्विजलन्ड के रिटन फ्लाइट में कितना खर्चा आता है इसके बारे में पता चलेगा अगर हम लोग अच्छे से watch रखे कि flights के price के से कम जादा बढ़ते है उस हिसाब से plan करके अगर आपनी flights book कर दे जाए तो हमें ये flights 80,000 for 2 people मतलब 80,000 दो लोगों के लिए Switzerland के return trip के लिए लगेंगे तो ये हो गया flight के बारे में ये तो unavoidable खर्चा है इसमें हम लोग कोई भी पचत नहीं कर सकते उसके बार का खर्चा है वो है वीजा का खर्चा वीजा के लिए अगर आप बिना किसी agent के मतलब खुद से ही अगर वीजा के लिए apply करते है तो आपको 12-13,000 में आपका 2 लोगों के लिए वीजा हो जाएगा इसके बाद जो खर्चा आता है वो होता है रहने या फिर अपना जो भी hostel या फिर hotel या फिर airbnb है उसका खर्चा अगर basic hotel या फिर airbnb में अगर हम लोग booking करते हैं तो हमें अगर बहुत ही जल्दी book करते है हम लोग अपना hotel या फिर airbnb तो 5-6,000 से हमें अपना Airbnb मिल जाता है Airbnb की जो भी प्राइजिंग रहती है वो उसके location के हिसाब से उसके प्राइजिंग रहती है फिर भी अगर सस्ते से budget में से अगर हम लोग बात करते है तो 6,000 प्रती दिन मतलब अगर 7 रात के लिए मतलब 7 दिनों के लिए approximately 40-50,000 हमें 2 लोगों के लिए खर्चा आता है मतलब रहने का 42-50,000 हम लोग हिसाब के लिए 50,000 पकड़के चलते हैं रहने का खर्चा 50,000 तो हो गया फ्लाइट का 80, रहने का 50, वीजा का 12-30 उसके बाद वीजा के लिए हमें इंशुरेंस की जरुरत पड़ती है दो लोगों के लिए अगर हम लोग इंशुरेंस लेते हैं तब कम से कम 1000 रुपे लगते हैं दो लोगों के लिए 1000 लेकिन अगर आप अच्छा मतलब जिसमें अच्छा कवरेज मिलेगा ऐसा इंशुरेंस लेते हैं तो आपको अराउंड 1.5 के मतलब 1500 रुपे दोनों के इंशुरेंस के लिए लगेगा अब बात करते हैं स्विस ट्रावल पास की बारे में स्विस ट्रावल पास जिसके बारे में मैं पहले भी बता चुकी हूं कि Swiss travel pass है, एक ऐसा pass है, जिससे आप train, bus, tram, वहाँ की boat rides इसमें घूम सकते हैं तो इस pass का जो value है, वो 8 दिनों के value में बता रहे हैं 8 दिनों के लिए, दो लोगों के लिए around 60 to 61 thousand रुपीज हमें लगता है I know ये value बहुत बड़ी है पर इसमें आप कभी भी ये 8 दिनों में railway में travel कर सकते हैं, bus में travel कर सकते हैं अगर आपका hotel या फिर airbnb का location दूर है, तो आपको तो bus लगेगी तो ये सब आपके pass में include हो जाता है तो ये pass में भी बहुत सारे options है तीन दिनों का pass आता है, चार दिनों का pass आता है, आठ दिनों का आता है, पंदरा दिनों का आता है हर मतलब दिनों की हिसाब से उनकी price में कमिया ज़्यादा उतर चड़ाव है तो वो आप उनके official site पे देख सकते हैं अभी ये pass के बारे में एक tip बताती हूँ आप वहाँ जाके ही pass लीजिए, वरना यहाँ पे extra बैसे देने पड़ते है ट्रांस्पोर्ट और वो यहाँ तक आएगा इसके लिए तो अगर आपको इतना पैसा नहीं spend करना है लगभग हमारा जो भी ट्रिप का है उसमें से अगर हम लोग 60,000 spend कर रहे हैं तो आप कार भी रेंट कर सकते हैं हम जैसे लोगों के लिए ट्रावल पास ज़्यादा convenient है लेकिन जो internationally drive कर सकते हैं या फिर उनको confidence है उतना तो आप कार रेंट कर सकते हैं वो बहुत ही सस्ता जाता है आपको दिन में 4,000 रूपीज कार रेंटल में लगते हैं तो ये बात हो गई वहाँ के ट्रावल लिंगे अब आगे चलके बात करते हैं वहाँ के जो famous travel points है वहाँ की यूंग फ्राव के बारे में आपने सुना होगा अगर आप यूंग फ्राव में जाते हैं जहाँ पे यूरोप में सी सबसे उन्ची स्थित railway है वहाँ पे जाते हैं तो दो लोगों के लिए अगर आपके पास swiss travel pass हो तो आपको दो लोगों के लिए 20,000 रुपे स्प्रिंट करने पड़ेगी उसके बात बात करते हैं टिट लिस DDLJ का वहाँ बड़ा एक पोस्टर है अगर आप जा रहे हैं तो वहाँ तो फोटो खिचाएंगे ही तो वहाँ अगर आप जा रहे हैं तो दो लोगों के लिए लगभग 7,000 रुपे आपको लगते हैं अगर आपके पास swiss travel pass हो तो वरना उससे double लगते हैं तो अगर यह हमारा जो unavoidable खर्चा है वो अगर हम लोग देखते हैं unavoidable मतलब आप swiss travel pass या फिर car वो अपने हिसाब से देख सकते हैं hostels या फिर hotel अपने हिसाब से देख सकते हैं लेकिन अगर generally बात कर देंगे हम लोग कि अगर एक couple जा रहा है तो उनके लिए minimum खर्चा कितना आएगा याने 80 plus 13 plus 1.5 plus 60 plus 50 plus 7 plus 20 यह सब हिसाब Mirajula के 2.3 lakh हम लोग को लगता है यह unavoidable खर्चा है मतलब इतना तो around आपका लगेगा ही उसके बाद अब बात करेंगे यह 8 दिनों का खर्चा है इसके बात हम लोग बात करते हैं चॉकलेट क के बारे में पहले भी बताचकते हैं कहा और सस्ता कहा लोग महेंगा मिलता है चॉकलेट आपको स्लिजलैंड में इतना बड़ा बात लगबख 35 टो 40 रूपिज में मिल जाता है हम लोग यह 2.3 को छोड के हम लोग खाना खाते हैं, कभी-कबार हमें कभी भी भूख लग सकती है, कोई चॉकलेट्स लेता है, कोई छॉपिंग करने रहती है, तो वो भी खर्चा हमें ध्यान में रखना चाहिए, तो अभी ये सब हमारा खर्चा है, तो ये आप पकड़ के चलिए, कि अगर आप दो लो तो लगेंगे, अभी इसमें में एक ब्रेकेज बता दी हूँ, आप कितना पैसा स्विजरनेंड के लिए लेके जाना चाहिए, वो कह रहता है, हम लोग प्लेन के टिकेट्स यहां से ही खरिजते हैं, एरबियन भी होटल का बूगिंग भी यहां से करते हैं, उसके बाद इं यूंग प्राव के टिकेट्स खरेने हैं, या फिर टिटलिस के, या फिर जहां भी आप म्यूजियम या फिर कहां भी जाएंगे, वहां के पैसे आपको वहा देने हैं, तो आपको स्विज टावल पास, वहां के टिकेट्स, वहां का खाना और वहां के लिए चॉकलर्स, तो कि मैंने यह सभी लिखा पड़ी में बताया तभी यहाँ पर हम लोग क्या खरचा करने वाले हैं प्लेन के टिकेट्स होटिल का बुकिंग या फिर एरबियनबी का बुकिंग उसके बाद इंशुरेंस और वीजा यह सभी अगर आप अमांट कैपिलेट करेंगे तो लगभग 1 1.45 मतलब 1,45,000 आप यहाँ पर स्पेंड करेंगे तो पर राउंड फिकर हम लोग ऐसे पकड़के चलते हैं कि देड़ लाख हमारा यहाँ पर खरचा हो गया अभी फ्रैंक कितने लेके जाना है अभी हम लोग को डाही लाग खरचा आने वाला है तो बचे हुए पैसे के फ् पैसे लग सकते हैं और वहाँ जाने के बाद हमारे पास पैसे ना हो एसा ना हो मुझे मालूम है सब के पास आजकल क्रेडिट कार्ड रहता है वह पर वहाँ के फिर कन्वेशेशन चार्जेस ट्रांजक्शन चार्जेस वह पड़ते हैं उससे बेटर आप थोड़े लेके गए थे मतलब देड़ लाग हम लोग ने यहाँ स्पेंड किये बुकिंग और इसके साथ और देड़ लाग फ्रैंक के लिए स्पेंड किये फ्रैंक आये 2000 लेकिन हमारे रुपे देड़ लाग चले गया तो हमारा टोटल खरचा जब हम लोग जा रहे थे तब ही तीन लाग हो गया पर जब हम लोग वापस घूम के आये तब हमारे कुछ फ्रैंक बचे थे वो कितने बचे थे तो लगबख 50,000 मतलब हम लोग ने 3000 तो टोटल खरचा हो आ था लेकिन हमारे 50,000 फिर से वापस आ गये तो अगर हम लोग देखा जाए तो धाई लाग में हमारे ट् स्विजलेंड की एक डिश पेमस है आपको शायद मालूम रहेगा चीज फॉंडी तो अगर आप जाते हैं तो जरूर खाना वो भी कुछ सस्ती चीज नहीं है वापके 50 फ्रैंक दो लोगों के लिए मतलब लगबख साड़े तीन हजार उपे या फिर चार हजार उपे तो ऐ लेगिन अगर आप पूरे तरह से इसको स्टड़ी के करेंगे तो आपको ध्यान में आ जाएगा कि धाई लाग में दो लोगों के ट्रें मुम्किन हो सकती है I hope यह सभी हमारा लेखा जोका है स्विजलेंड के ट्रिप को I hope हमारा जो experience है वो आपके को चाम आ जाए आपको अगर ऐसे ही information पसंद है या फिर सुनने को अच्छे लगेगी तो आप यह चैनल को subscribe कीजिए हमारे वीडियो को like कीजिए और और कुछ सवाल हो या फिर कुछ suggestions हो तो comment box में लिख की दीजिए Thank you